maya upadhyay के ऊपर ही क्यों सवाल आ रहे हैं? आप किसी भी क्षेत्र में और राज्य में देख जाके देख लीजिए, हर कलाकार किसी न किसी माध्यम से प्रचार प्रसार कर रहा है। मैं उनसे भी ये निवेदन करना चाहती हूँ कि कलाकार को समझिए और आगे आके इस मुद्दे पर बात करिए।
This show is presented by Jayashree College. करें अपने सपनों को साकार।
में चुनावी रैलियों का शोर है और ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि बदलाव का एक दौर है। तो आज ऐसे में pagdandi की टीम मौजूद है लालकुआं विधानसभा में, जहां आज जो हमारे साथ मेहमान जुड़ी हैं वो हैं maya upadhyay जी, जो उतरी हैं हरीश रावत जी के समर्थन में। तो चलिए आज मैम से बात करते हैं और जानते हैं कि मैम चुनावी माहौल में आखिर क्यों उतरी है। तो मैम सबसे पहले तो pagdandi में आपका बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
तो सबसे पहला सवाल जो जनता के बीच से भी आ रहा है वो यही है कि आर्टिस्ट का एक पॉलिटिकल फील्ड में उतरना और किसी राजनेता को ऐसा समर्थन देना कितना सही है?
अ, जितना मैं समझती हूँ इस बात को, ये तो आपकी सोच पे निर्भर करता है। और राजनीति में उतरने का मतलब ये नहीं है कि मैं अपने लोगों के साथ या किसी के साथ राजनीति कर रही हूँ। राजनीति में मैं माननीय हरीश रावत जी से आ, क्योंकि एक मैं कलाकार हूँ, मेरे गीतों में, मेरी बोली भाषा में उत्तराखंडियत नज़र आती है और उसी तरह से सिर्फ एक ही व्यक्तित्व ऐसे हैं जो हमेशा उत्तराखंडियत की बात करते हैं, तो उनकी इसी बात से मैं बहुत ज़्यादा प्रसन्न हूँ, जिसके माध्यम से मैं उनके साथ जुड़ी हूँ और उनकी अपने उत्तराखंड को लेके, अपने उत्तराखंड की बात जो करते हैं, एक कलाकार मुझे लगता है कि बिल्कुल पूर्ण रूप से सहमत रहता है इन तरह की बातों से।
मैम आपने गानों की बात की, आपने कलाकार की बात की, तो जो राजनीति है और जो गाने हैं, हमारे कुमाऊनी कल्चर है या जो एक कलाकार का टैलेंट होता है, आप इन दोनों को कैसे एक साथ देखती हैं?
राजनीति अपनी जगह है और कलाकार का टैलेंट अपनी जगह है, पर कहीं ना कहीं दोनों ही जनता से जुड़े हुए हैं, क्योंकि एक गायक के लिए भी जब वो गाना गाता है तो उसको तभी गाने में यूँ वो कहते हैं ना कि मतलब बिल्कुल मन भर जाता है जब जनता उसका साथ देती है। और कहीं ना कहीं राजनीति, कहीं ना कहीं क्यों बल्कि राजनीति में भी यही है कि सारा कार्यभार जनता के ही हाथ में होता है।
तो मैम हरीश रावत जी क्यों?
जैसा कि मैंने अभी भी आपको बताया, हरीश रावत जी एक ऐसी शख्सियत है जो अपने उत्तराखंड से जुड़े हुए हैं, अपनी मिट्टी से जुड़े हुए हैं और हमेशा उत्तराखंडियत की बात करते हैं। और एक कलाकार होने के नाते मेरी भी गाने में, मेरे पहनावे में कहीं ना कहीं उत्तराखंडियत दिखती है, तो मैं उनकी इसी बात से बहुत ज़्यादा प्रभावित हूँ और मैंने ये प्रण किया है कि मैं उनके लिए कार्य करूँगी।
लेकिन मैम ऐसे तो और भी राजनेता हैं जो अभी मुख्यमंत्री भी हैं हमारे, अगर हम उनकी बात करें वो भी उत्तराखंड की बात करते हैं, यहीं से आते हैं, पहले भी ऐसे मुख्यमंत्री रहे हैं, तो वो राजनेता क्यों नहीं?
अ, एक कलाकार होने के नाते मुझे ये लगता है कि अभी इस चीज़ से तो पूरा अंतर्राष्ट्रीय जो ये कोरोना की मार पड़ी, अगर आप जाकर देखें घर घर में तो कलाकारों की क्या हालत हुई। पिछले पाँच साल से अगर सरकार की भी बात की जाए तो कलाकारों को कौन पूछ रहा है। इतनी योजनाएँ आ रही हैं और वो योजनाएँ कहीं ना कहीं देहरादून तक सीमित रह रही हैं और कुछ ही लोग उसका फ़ायदा उठा रहे हैं। आप गाँव में जाकर देखिए, जन जन तक जाकर देखिए, कलाकार से बात करिए, फिर आपको उसके दुख का पता चलेगा। और कोरोना ने तो कलाकार को इतना ख़त्म कर दिया कि मुझे लगता है कि अगर अभी अगर ये कोरोना काल की जो ये लॉकडाउन चल रहे हैं ये सब बंद हो जाते हैं तो सिर्फ वो दर्द एक कलाकार आपको तभी बता पाएगा जब आप बिल्कुल डोर टू डोर जाके उससे पूछेंगे कि इस कोरोना काल में आपकी क्या स्थिति रही है।
तो मैम, जो एक बात सामने निकल के आ रही है, क्या वो सच है कि ये आप अपने फ़ायदे के लिए, एक कलाकार के फ़ायदे के लिए कर रही है, मतलब एक मकसद से कर रही है?
ये भी मैं यही कहना चाहूँगी कि ये तो अपनी अपनी सोच है, हर काम को आ, किसी मकसद के लिए नहीं किया जाता। अब मैं तो अपने कलाकारों से भी ये कहना चाहूँगी कि आप भी आगे आइए, क्योंकि कहा जाता है कि परिवार में जब एक व्यक्ति आ, कुछ करने लायक हो जाता है तो वो अपने परिवार को, अपने समाज को, अपने आस पड़ोस को खुश रखता है। और अगर एक कलाकार होने के नाते आज मैं अपने कलाकारों को आ, की तरफ से या एक कलाकार होने के नाते मैं माननीय हरीश रावत जी के साथ जुड़ी हूँ और उत्तराखंडियत के नाते उनसे जुड़ी हुई हूँ, तो अगर माननीय हरीश रावत जी आते हैं तो मैं कलाकार हूँ तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैं अपने कलाकारों के साथ ना रहूँ।
तो मैम, जो ये अभी गानों के थ्रू आप इनका समर्थन कर रही हैं या इनका प्रचार हो रहा है, जनता को जागरूक किया जा रहा है, उससे कितनी मदद मिल रही है आप लोगों को?
गीतों के माध्यम से तो जैसे कि हम सभी को पता है कि जनता ने बहुत गीतों के माध्यम से चीज़ों को सराहा है, चाहे वो आंदोलन की बात हो या राजनीति की बात हो। तो एक कलाकार होने के नाते मैं ये समझती हूँ कि गीतों का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है किसी भी कार्य को करने के लिए।
तो मैम, गीतों की बात हो रही है तो कैलाश खेर जी ने, जो बॉलीवुड स्टार हैं, उन्होंने भी एक गाना लॉन्च किया है, तो उस गाने के बारे में हमें कुछ बताइए।
आ, आज ही ये, ये हमारा भी एक सौभाग्य है कि आज ही वो गीत रिलीज़ हुआ है। आ, महान गायक कैलाश खेर जी ने आ, गीत गाया है माननीय हरीश रावत जी के लिए और बहुत खूबसूरत गीत है कि उत्तराखंड की यही पुकार हरीश रावत अब की बार।
तो इससे आपको कितनी उम्मीद है कि जनता पे इसका कैसा प्रभाव पड़ेगा और ये जो गाने के बोल हैं, क्या जनता इस तरीके से हरीश रावत जी को ले रही है, लाल कुआं की जनता, कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है जनता की तरफ से आपको?
आ, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है आ, और एक्चुअल में जो रियलिटी है वो तो हम सबको, मैं तो जैसे ये कह सकती हूँ कि मैं भगवान नहीं हूँ कि मैं क्या बोल दूँ, आ, ये तो हमें अंत में ही पता चलेगा। बट हाँ, जितना मैं माननीय हरीश रावत जी की चीज़ों को देखती हूँ, समझती हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी है अपनी संस्कृति को लेके, अपनी भूमि को लेके, अपनी मातृभूमि को लेके और अपने उत्तराखंड की छोटी छोटी बड़ी बड़ी हर चीज़ों को लेके। अगर व्यक्ति इस बात को सही मायने में समझ जाएगा, राजनीति को अगर हम एक बारी के लिए दूर कर देते हैं, अगर हम बात कर लेते हैं उत्तराखंडियत की, अगर वो सही मायने में अपना उत्तराखंडियत समझ जाएगा तो मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छी बात है हमारे उत्तराखंड के लिए।
मैम, आखिरी सवाल आपसे लेती हूँ कि अब जितने दिन बचे हुए हैं इसमें आप लोग की क्या प्लानिंग है? आप डोर टू डोर कैंपेनिंग में जा रही हैं तो किस तरीके से आप चीज़ें प्लान कर रही हैं अब आने वाले दिनों के लिए?
जैसे आज ही मेरी दो सभाएं थी नारियों के साथ, और मुझे मतलब वहाँ पे जाकर खुद ही इतनी पॉजिटिविटी आ रही थी। कहीं ना कहीं समस्याएं बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई हैं एक दूसरे से। शिक्षा हो गया, स्वास्थ्य हो गया, लोगों का ये कहना है कि उनके बच्चे पढ़ने नहीं जा पा रहे, कोरोना काल में बेरोज़गारी इतनी आ गई है, बच्चे बाहर जहाँ काम कर भी रहे थे वहाँ से भी वापस आ गए हैं। तो मुझे लगता है कि जब तक हम पर्स किसी व्यक्ति से बिल्कुल उसके फेस टू फेस बैठ के बात ना कर लेना, तो रियलिटी तब तक आपको समझ नहीं आती। और एक अच्छे व्यक्तित्व का मैं जो मेरा मानना है वो यही है कि अगर मैंने उनके दुख को सुना तो ये मेरी ज़िम्मेदारी बन जाती है कि उनका दुख मैं अपनी तरह से कितना कम कर सकती हूँ। तो बहुत अच्छा लग रहा है हर व्यक्ति से डोर टू डोर मिलके, और कहीं ना कहीं अ, अपनी भी कहीं हमने भी समय में ऐसी ऐसी चीज़ें देखी हैं जो आज हम थोड़े से स्टेबल हो गए हैं तो वो चीज़ें नहीं अब हमारे सामने हैं, बट कहीं ना कहीं सच्चाई है कि बहुत बहुत परेशानी है जनता को।
तो बहुत बहुत धन्यवाद मैम हमसे जुड़ने के लिए, हमारे सारे सवालों का जवाब देने के लिए, और बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। हम उम्मीद करते हैं कि आप जो भी काम कर रही हो उसमें सफल हो।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद pagdandi से, और इतना खूबसूरत काम आप सब कर रहे हैं। मैं ईश्वर से आपके उज्जवल भविष्य की कामना करती हूँ। जय उत्तराखंड, जय उत्तराखंडियत।
धन्यवाद मैम। तो हम उम्मीद करते हैं कि जनता के हर सवालों के जवाब मिले होंगे। जितने भी आपके सवाल थे मैम से या ऐसे कोई भी सवाल है, pagdandi की टीम कोशिश कर रही है कि हम आपको उन ज़मीनी हकीकत तक लेके जाए, उन सवालों के जवाब दिलवा पाए। तो बने रहिए pagdandi टीम के साथ। धन्यवाद।
जयश्री कॉलेज अल्मोड़ा आपको होटल मैनेजमेंट के साथ ही पैरामेडिकल और मैनेजमेंट के क्षेत्र में भी सफल बनाता है। यहाँ आपके लिए डिजिटल क्लासरूम के साथ ही आपको मिलती है modern computer labs, boys and girls hostel, wifi enable campus और एक होमली एनवायरनमेंट। तो देर किस बात की, करिए अपने सपनों को साकार। Jayashree college of hotel management and professional studies.